इंजीनियर साहब, FRP Manhole Cover कितने प्रकार के होते हैं?
FRP Manhole Cover मुख्य रूप से ढाई टन, पांच टन, साढ़े बारह टन, पच्चीस टन एवं चालीस टन कैपेसिटी में आते हैं।
मुझे घर पर लगाने के लिए ढाई टन या पांच टन कैपेसिटी में से कौन सा लेना चाहिए?
ढाई Ton Capacity कवर मुख्य रूप से घर के अंदर या ऐसे एरिया में लगाते हैं जहां पैदल चलना हो, फुटपाथ पर, गार्डन एरिया में और जहां पर हल्के मोटर व्हीकल का मूवमेंट कभी कभार हो। पांच टन कैपेसिटी कवर ऐसे एरिया में लगाना चाहिए जहां मोटर व्हीकल का ट्रैफिक अधिक हो, जैसे underground parking, apartment, high rise building, shopping malls आदि।
साढ़े बारह टन कैपेसिटी कवर का इस्तेमाल कहाँ करना चाहिए?
साढ़े बारह टन कैपेसिटी कवर का उपयोग रोड पर, सर्विस लेन पर और ऐसी जगहों पर होता है जहां मीडियम ड्यूटी वाहन जैसे लोडिंग वाहन, बस, कार आदि का मूवमेंट हो।
पच्चीस टन कैपेसिटी कवर के उपयोग भी बता दीजिए सर जी।
25 टन कैपेसिटी कवर का उपयोग कमर्शियल एरिया, रोड पर और जहां भारी वाहन का ट्रैफिक हो, जैसे बस, ट्रक, ट्रैक्टर एवं पार्किंग एरिया जहां बीच रोड पर चैम्बर हो आदि जगहों पर किया जाता है।
पानी के टैंकर आदि वाहन निकल जाए, क्या उसके लिए चालीस टन कैपेसिटी कवर लेना होगा?
40 टन क्षमता वाले मैनहोल कवर विशेष रूप से उन स्थानों में उपयोग किए जाते हैं जहां बहुत भारी वाहनों का आना जाना होता है, जैसे कि बड़े औद्योगिक क्षेत्र, लोगों की भीड़ वाले इलाके और भारी लोड की ट्रांसपोर्टेशन के मुख्य रास्ते। इनका उपयोग अधिकतर बड़े ट्रकों, ट्रेलर्स, टैंकर्स और अन्य भारी वाहनों के लिए होता है।
सभी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इंजीनियर साहब।